Hello traders, welcome back to your channel. So जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम आपको गोल्ड के और डॉलर इंडेक्स के इंटरडे टारगेट्स देते हैं। तो आज के जो लेवल्स थे पहले एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं। हमने आपको जो लेवल्स दिए थे डॉलर इंडेक्स में, हमने अपसाइड और डाउन साइड के दोनों लेवल्स दिए थे और साथ में हमने कुछ कंडीशंस भी रखी थी। हमने कंडीशन रखी थी कि 102.626 को अगर मार्केट ब्रेक करती है तो 102.700 तक मार्केट जा सकती है। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं मार्केट ने यहाँ पे हमें क्लोजिंग दी है वीक कैंडल के साथ, लेकिन नेक्स्ट जो कैंडल ओपन हुई है साढ़े चार बजे वो बुलिश कैंडल ओपन हुई है, यानी कि यहाँ से हम बाय सेल साइड का ट्रेड प्लान नहीं कर सकते थे, यहाँ पे हमें वेट ही करनी थी। और वेट करने के बाद देखिए मार्केट ने वापस अपना जो हमारा जो जोन था जिसके बाहर ही हमने ट्रेड लेना था उसी जोन के अंदर मार्केट वापस आ, आ गई है। उसके बाद मार्केट ने इस कैंडल के ऊपर अपसाइड पे ब्रेक लिया और मार्केट ने यहाँ पर आकर हमारा जो टारगेट है उसको हिट भी किया है। तो हमारा फर्स्ट जो टारगेट था अपसाइड का, हमारी कंडीशन ब्रेक होने के बाद अपसाइड का टारगेट हिट हुआ है मार्केट में। और उसके बाद डाउन साइड के लिए मार्केट ने 102.541 के ब्रेक होने के बाद हमें डाउन साइड का टारगेट देखना था, जो कि एग्जैक्टली इसी कैंडल पे मार्केट ने दोनों टारगेट्स अचीव कर लिया। और उसके बाद बहुत नीचे तक मार्केट आई, 102.277 तक मार्केट नीचे आई है, जो कि हमने ऑलरेडी सपोर्ट लेवल की तरह से मार्क कर रखा था। और ये जो, जो कैंडल बनी है, ये जो आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल देख रहे हैं, ये साढ़े सात से साढ़े आठ बजे वाली कैंडल है। और साढ़े सात बजे की हमने कल की फंडामेंटल एनालिसिस में डिस्कस किया था कि यूएस के जो चेयरमैन है, यूएस के जो फेड, फेडरल बैंक है, फेडरल बैंक के जो चेयरमैन पॉवल है, उनकी टेस्टिमनी रिलीज होने वाली है। तो जो इसमें जो क्वेश्चन आंसर सेशन है उसमें बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हमें कैच करने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट ने बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हमें दिया, डाउन साइड का मोमेंटम दिया है और अभी तक भी मार्केट में उसका मोमेंटम का इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ से देखिए मार्केट ने बहुत स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल दी है हमें, उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट लिया मार्केट ने, फिर से बेरिश कैंडल दी है, उसके बाद वीक थोड़ी सी कैंडल बनी है, छोटी कैंडल बनी है, छोटी बॉडी बनी है और अभी मार्केट थोड़ी सी छोटी बॉडी बनती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ से अभी हमें कोई भी हम इसमें एक, एक टारगेट सेट नहीं कर सकते हैं कि मार्केट किस साइड पे जाएगी। इसके लिए हमारे पास जो कंडीशंस हैं उनको हमें रखना होगा कि मार्केट किस कंडीशंस के फुलफिल होने पर बाय साइड या सेल साइड पे जा सकती है। तो उन कंडीशंस को हम यहाँ पर देखते हैं कौन से लेवल्स हमारे को सपोर्ट या रेजिस्टेंस दे सकते हैं। एक लेवल हम यहाँ से मार्क करते हैं, मार्केट ने कॉन्टिन्यूटी में इससे सपोर्ट लिया है, मार्केट एग्जैक्टली इसी लेवल पर है। इस लेवल को हम ब्लैक मार्क कर लेते हैं। अगर ये लेवल ब्रेक होता है डाउन साइड पे तो हम सेल साइड प्लान कर सकते हैं और अदरवाइज हम बाय साइड प्लान करेंगे अगर मार्केट ने 102.165 को ब्रेक किया तो। तो 102.165 को ब्रेक किया तो हम बाय साइड जाएंगे, 102.106 को ब्रेक किया तो हम सेल साइड प्लान कर सकते हैं। सेल साइड के लिए हमारे पास जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा 102.048 का। तो अगर मार्केट ने ये ब्रेक किया तो 048 फर्स्ट टारगेट और 101.996 सेकंड टारगेट रह सकता है।
उसके बाद अगर अपसाइड पे मार्केट ने 102.165 को ब्रेक किया तो 102.227 का फर्स्ट टारगेट रहेगा। और ये ब्रेक होने के बाद एक और हमें टारगेट मार्क कर सकते हैं हम यहाँ पर, इसको थोड़ा सा डाउन साइड पे रखेंगे हम। 102.339 है, इसमें हमारा टारगेट रह सकता है। तो अपसाइड के दो लेवल्स आप मार्क कर लीजिए, डाउन साइड के लिए आप एक और लेवल मार्क कर लीजिए 101.896। कल जो है थोड़ा इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला है, जीबीपी का भी डाटा आने वाला है, इंटरेस्ट रेट रिलीज होने वाला है और यूएस का भी इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डाटा आने वाला है, जो कि दोनों ही इंपॉर्टेंट डाटा है और मार्केट में इम्पैक्ट डाल सकते हैं। तो एक्स्ट्रा लेवल्स को मार्क करके रखिएगा और उनके ऊपर हम अच्छा ट्रेड प्लान कर सकते हैं और एक्स्ट्रा लेवल्स हमें बता भी देते हैं कि मार्केट अब यहाँ से कौन से लेवल के आसपास आकर रेस्ट ले सकती है, तो उसके अराउंड आप एग्जिट या फिर सेकंड एंट्री प्लान कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं गोल्ड की कि गोल्ड में किस तरह का मोमेंटम रहा है। गोल्ड में हमने मार्क किया था जो लेवल्स, उनको एक बार डिस्कस करते हैं। हमने मार्क किया था कि मार्केट अगर 1937 के ऊपर जाती है, ऊपर क्लोजिंग देती है, तो हम बाई साइड जाएंगे और अगर मार्केट यहीं से रिवर्सल ले लेती है तो हमें सेल साइड जाना है। Thirty, 1932 फर्स्ट टारगेट और 1928 सेकंड टारगेट। तो मार्केट ने अपना दोनों ही टारगेट्स को हिट किया और एग्जैक्टली इसी लेवल से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करके मार्केट वापस ऊपर की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। तो अभी हम क्या कर सकते हैं, अभी हमें यहाँ पे एक लेवल और ड्रॉ करना पड़ेगा मार्केट ने, क्योंकि यहाँ पे देखिए कॉन्टिन्यूटी में रेजिस्टेंस फेस किया है और यहाँ पे भी मार्केट रेजिस्टेंस फेस कर चुकी है, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल बन चुका है। इसको हम ब्लैक मार्क कर लेते हैं। अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो हमें टारगेट मिलेगा 1937 का, 1940 और 1943 का। ये तीन लेवल्स मिलेंगे हमें, इनको हम ग्रीन मार्क कर लेते हैं। ये हमारे टारगेट्स रहने वाले हैं। ये फर्स्ट टारगेट रहेगा, सेकंड टारगेट हमारा 1937 और थर्ड टारगेट रहेगा हमारा 1940 का, 43 का। तो ये लेवल्स रहेंगे हमारे वेबसाइट के। और अगर मार्केट यहीं से रिवर्सल ले लेती है तो फर्स्ट टारगेट रहेगा 1934 और 1928 का। तो ये लेवल्स आप अपने चार्ट में मार्क कर लीजिए, ये लेवल्स हमें काफ़ी सपोर्ट कर सकते हैं कल के लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी अगर आपने अपना एक्सनेस पे अकाउंट ओपन नहीं किया है, आप अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो एक्सनेस एक बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है और काफ़ी ट्रस्टवर्दी भी है। पर्सनली हम उसको यूज़ कर रहे हैं और आ, हमें कोई कंप्लेंट अभी तक नहीं आई है। जब भी विड्रॉल होता है बहुत ईजिली विड्रॉल हो जाता है, फंड्स भी बहुत ईजिली ऐड हो जाते हैं और बहुत ही ईजिली हमने उसको ओपन किया था। जिस तरह से ओपन किया था उसके जो स्टेप्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने वीडियो के थ्रू हमने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखी है। साथ ही फंड्स किस तरह से ऐड और विड्रॉ कर सकते हैं वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने ऐड किया हुआ है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार ही गो थ्रू कर लीजिए, उसमें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी एक्सनेस से रिलेटेड। तो हम बात कर लेते हैं फंडामेंटल एनालिसिस की। एक एक चीज़ और नोटिस कीजिए यहाँ पे, देखिए मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है, ग्रीन कैंडल्स बन रही है, लेकिन वॉल्यूम कॉन्टिन्यूटी में गिरती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ से अगर मार्केट कॉन्टिन्यूसली वॉल्यूम गिरती हुई नजर आती रही और मार्केट ने स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक नहीं किया तो हम सेल साइड प्लान नहीं करेंगे, क्योंकि वॉल्यूम जो गिर रही है वो एक तरह का डाउन साइड की तरफ के के मोमेंटम को इंडिकेट कर रही है। तो अगर अपसाइड की तरफ मार्केट को जाना है, आपने जाना है, आपने बाई साइड जाना है, तो स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम को आने दीजिएगा, उसके बाद ही बाई साइड को प्लान कीजिएगा। अगर अदरवाइज अगर कोई ट्रेड छूटता भी है तो छोड़ दीजिए, ज़रूरी नहीं है कि ट्रेड लेना ही लेना है। अगर आपकी कंडीशंस फुलफिल नहीं होती हैं तो आप उस ट्रेड को इग्नोर भी कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे फंडामेंटल एनालिसिस की। कल जो है तीन टाइम फ्रेम्स हमारे पास इंपॉर्टेंट है, साढ़े चार बजे का, छः बजे का और शाम के साढ़े सात बजे का। साढ़े चार बजे जो है जीबीपी का इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला है, इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आने वाला है, ये फोरकास्टेड फिगर्स हैं, यानी कि बुलिश जो है यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस हैं और प्रीवियस फिगर्स 4.50 थे। अगर ये बुलिश ही आता है तो यहाँ पे हमें जीबीपी यूएसडी में एक बहुत बड़ा ट्रेड देखने को मिल सकता है। जीबीपी यूएसडी यूएसडी इसमें अपसाइड पे जा सकता है और जीबीपी यूएसडी अगर ऊपर की तरफ जाएगा तो हमारा डॉलर इंडेक्स जो है DXY जो है, जो कि ऑपोजिट करेंसी है, वो नीचे गिर सकती है और ऑपोजिट इंपैक्ट पड़ेगा हमारा XAUUSD पर, यानी कि गोल्ड के ऊपर ऑपोजिट इंपैक्ट पड़ सकता है और ये ऊपर की तरफ जा सकता है। तो साढ़े चार बजे एक अच्छा मोमेंटम हमें कैच करने को मिलेगा जीबीपी यूएसडी में। इम्पैक्ट पड़ेगा डॉलर इंडेक्स पे, लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो जीबीपी यूएसडी में आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं, अच्छा इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। उसके बाद शाम को छः बजे और साढ़े छः बजे हमारे पास इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला है। इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डाटा है यहाँ पर। जॉबलेस क्लेम्स का डाटा क्या कहता है, देखिए जॉबलेस क्लेम्स को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। जॉबलेस क्लेम्स ये कहता है कि कितने लोग, लोगों को डर है जॉब के खो जाने का और उस डर की वजह से लोग जो है अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए इंश्योरेंस कवर्स ले रहे हैं। तो ये डाटा जितना ज़्यादा आएगा यहाँ पर, यानी कि 262 के है, यहाँ पे 260 है, अगर यहाँ पे 264 आ जाता है, ये आप कहेंगे कि पॉजिटिव डाटा, ये पॉजिटिव डाटा नहीं है, ये नेगेटिव डाटा हो जाएगा। नेगेटिव डाटा क्यों है? क्योंकि 264 जो है वैल्यू वो 260 से ज़्यादा है, 262 से भी ज़्यादा है, लेकिन इसका इम्पैक्ट जो है इकोनॉमी पे नेगेटिव पड़ेगा और इकोनॉमी के लिए ये डाटा नेगेटिव है क्योंकि ज़्यादा लोगों की नौकरियां जाने का यहाँ पे डर बना हुआ है। तो अगर ये डाटा 264 आता है, यानी कि ज़्यादा ऊपर की तरफ आती है वैल्यूज, तो इस केस में हमारा DXY जो है वो नीचे की तरफ गिर सकता है और ऑपोजिट इम्पैक्ट पड़ेगा हमारा गोल्ड के ऊपर। और एग्जिस्टिंग होम सेल्स जो डाटा है ये पॉजिटिव इम्पैक्ट ही डालता है अगर ये वैल्यूज स्ट्रॉन्ग आती हैं। मान लीजिए 4.28 है, यहाँ पर 4.25 एक्सपेक्टेड है, ये आ जाता है 4.30, 4.30, ये आपका फोरकास्टेड और प्रीवियस फिगर्स से ज़्यादा ही है, लेकिन ये जो ये जो डाटा है ये एक पॉजिटिविटी मार्केट में इंडिकेट कर रहा है। तो अगर ये डाटा पॉजिटिव आता है, मान लीजिए यहाँ पे 4.30 आ जाता है, तो एक पॉजिटिव इंडिकेशन होती है इकोनॉमी के लिए और इस केस में डॉलर इंडेक्स जो है वो ऊपर की तरफ जा सकता है। तो डॉलर इंडेक्स अगर ऊपर की तरफ जाएगा तो हमें पता है गोल्ड के साइड जाएगा, गोल्ड जो है डाउन साइड की तरफ का मोमेंटम ले सकता है। तो इन टाइम फ्रेम्स को आप मार्क कर लीजिए, ये टाइम फ्रेम्स हमें कल काफ़ी सपोर्ट दे सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से लाइक बटन पर क्लिक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आपका कोई भी मार्केट मूव मिस ना हो। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.